हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे एंड हेल्दी होंगे। सो फ्रेंड्स, आए दिन बॉलीवुड में, बॉलीवुड या फिर यूट्यूब में छाने छाए रहने वाले फेमस यूट्यूबर, जिन्हें कि आप कभी ना कभी फेसबुक, इंस्टा या फिर यूट्यूब में ज़रूर देखे होंगे। अभी हाल ही में हुए अपने बेबी शावर को लेकर काफ़ी ज़्यादा लाइमलाइट में थे। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ अरमान मलिक और उनकी दोनों बीवियाँ कृतिका मलिक और पायल मलिक का। इनकी दोनों पत्नियाँ साथ में प्रेग्नेंट हुई थी। एक वीडियो में उन्होंने खुद ही ये बताया था कि कुछ हेल्थ इश्यूज़ की वजह से वो नॉर्मल कंसीव नहीं कर पा रहे हैं। इस वजह से उन्होंने मेडि मेडिसिन और इंजेक्शन के थ्रू मेडिकल तरीके से कंसीव किया था। और अभी कुछ ही दिन पहले उनकी बेबी शावर भी था। उनका ये सेवन्थ मंथ चल रहा था, बट क्योंकि इनका जो प्रेगनेंसी था वो थोड़ा क्रिटिकल सिचुएशन में था, इसीलिए तुरंत उन्हें अपना डिलीवरी करना पड़ा। जी हाँ, पायल मलिक वो अभी उनका डिलीवरी हो गया है और वो माँ बन गई है। फाइनली उन्होंने दो बेटियों को जन्म दिया है और इस वजह से उनके घर में बेटी आने से उनका पूरा फैमिली काफ़ी ज़्यादा मतलब खुश है, क्योंकि ऑलरेडी उनके यहाँ उनका बेटा था चीकू। अरमान मलिक वो बताते हैं कि बेटियों के आने से पूरा घर पूरी तरह से खुशियों से भर गया है और फाइनली मेरा परिवार पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। जहाँ कृतिका मलिक वो अपने बेटियों को लेके ये बताती है कि मुझे लग रहा है कि मेरे तीन बच्चे हो गए हैं, एक चीकू और दो बेटियाँ। बताते चले कि पायल मलिक का उनका जो डिलीवरी हुआ वो c-section के थ्रू हुआ और ये इनका खुद का डिसीजन था। उन्होंने कहा कि हमें c-section के थ्रू ही अपना डिलीवरी कराना था, क्योंकि इससे पहले जो चीकू था वो भी c-section से ही हुआ था। और अब बारी है कृतिका मलिक का। जी हाँ, उनका डिलीवरी नहीं हुआ है, अभी उनका भी सेवन्थ मंथ चल रहा है, क्योंकि इन्होंने साथ में कंसीव किया था। और उनकी दोनों बेटियाँ और पायल मलिक दोनों स्वस्थ हैं और वो बहुत ज़्यादा खुश हैं। सो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मुझे थोड़ा सा सपोर्ट कर दीजिए। And thank you so much for watching this video. Bye.